Friends, welcome to my kitchen. एक कप हम चना डाल लेंगे, पानी में भिगो के रखेंगे चार घंटे के लिए। तो चार घंटे के बाद ये देखें, ये नरम हो गई है, फूल गई है। ये देखें, हाथों से आराम से टूट रही है। चार घंटे आपको इसे भिगो के रखना था पानी में। अब हम इसका पूरा पानी निकाल देंगे। तो ध्यान रहे, पानी पूरा निकालना है, फिर ही ब्लेंड करेंगे हम इसे। तो पूरा पानी निकाल के फेंक दें। और भिगोने से क्या होता है, दालों में जो गैसेस होती हैं ना, वो भी निकल जाता है और जो प्रिजर्वेटिव्स लगे हुए होते हैं ना, वो भी निकल जाते हैं दालों को भिगोने से। तो डाइजेशन इजी से होती है। अब हम चार टेबल स्पून ये भिगोई हुई चना दाल अलग करके रखेंगे हम, चार टेबल स्पून, क्योंकि ये बाद में हम साबित डालेंगे। तो इसे अलग करके रखें। और अब हम एक ब्लेंडिंग जार लेंगे, उसमें डालेंगे दो लहसुन की कलियाँ, एक हरी मिर्च और तीन, दस कड़ी पत्ते, एक छोटा चम्मच जीरा, क्यूमिन सीड्स वन टीस्पून। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच सौंफ मतलब फनल सीड्स वन टीस्पून। और अब हम इसमें डालेंगे तीन टेबल स्पून चावल का आटा। अगर चावल का आटा नहीं है तो कॉर्नफ्लोर डाल दें। थ्री टेबल स्पून राइस फ्लोर मैं चावल का आटा डाल रही हूँ। और ये अब पूरी दाल हम इसमें डाल देंगे और इसे हम कोर्सली ग्राइंड करेंगे। पूरा पेस्ट नहीं बनाना है, कोर्सली ग्राइंड करना है। आपको ध्यान रखना है इस बात का, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे हम। तो इसे हम, ये देखिए मैंने चार टेबल स्पून दाल अलग के रख, अलग रखी हुई है और ये छन्नी से मैं निकाल देती हूँ दाल। तो ये अब मैंने कोर्सली ग्राइंड कर ली है। ये देखें इस तरीके से होनी चाहिए दरदरी पिसी हुई। कोर्सली का मतलब होता है दरदरा पीसना। अब हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं। ये परफेक्ट है। इसमें हम ये डाल देंगे दाल चार टेबल स्पून जो हमने अलग करके रखी थी, ये पूरी हम इसमें डाल देंगे। तो ये मैंने इसमें डाल दी और अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक या हस्ब ज़ायका नमक, दो टेबल स्पून हरा धनिया, ग्रीन कोरिएंडर। इसमें डालेंगे एक छोटा प्याज, finely chop onion, one small onion. और इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। और आप चाहें तो गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं यहीं पर, या आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर दें। अब सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और फिर हम इसकी कटलेट्स बनाएंगे। ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली। पतली होंगी तो कड़क बन जाएंगी, मोटी होंगी तो कच्ची रह जाएंगी। तो मीडियम साइज़ की कटलेट्स बनाएं, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली। Make cutlet neither too thin nor too thick. तो ये देखें हाथों पे थोड़ा तेल लगाएं और फिर कटलेट्स बनाते जाएं। इसे हमने कोर्सली ग्राइंड किया है ना, तो इसका जो इसमें बाइंडिंग है क्योंकि हमने इसमें चावल का आटा डाला है और कोर्सली ग्राइंड किया है ना तो टिक्कियाँ आराम से बन जाएगी। तो एग्जैक्ट मेजरमेंट्स को फॉलो करिएगा तो आपकी रेसिपी भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो ये मैंने कटलेट्स बनाती है, इतने मिक्सचर में से नाइन कटलेट्स बनेंगी। तो चलते हैं फ्राई करने की तरफ़। तेल को आपको पहले गरम करना है, उसके बाद हम छोटा टुकड़ा डाल के देखेंगे बैटर का, और अगर वो ऊपर तैरने लगे, ये देखें पहले तैर नहीं रहा था, अब ये देखें तैर रहा है, ऊपर आ रहा है। जब ये ऊपर आने लगे, तैरने लगे, तो इसका मतलब आपका जो तेल है वो परफेक्ट है फ्राइंग के लिए। और अब हम इसमें कटलेट डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे फ्राई करेंगे। तो पहले मैंने बैटर डाला तो तेल ठंडा था, फिर मैंने दोबारा बैटर डाला तो वो ऊपर आ गया जैसे ही, तभी मैंने कटलेट्स डाल दी मीडियम फ्लेम पे। तो ऐसे हम मीडियम फ्लेम पे अब चम्मच नहीं चलाएँगे, पहले ये सेट हो जाए नीचे से तभी चम्मच चलाएँगे। ये देखें इतने मिक्सचर में से नौ कटलेट्स बनेंगी। तो ये जो फ्राई हो रही हैं ये नीचे से पक गई हैं, अब हम इसे पलट देते हैं। ये देखें बिल्कुल नहीं टूटेंगी अगर आप इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे और शुरुआत में चम्मच नहीं चलाएँगे तो। तो इसे सेट होने दें, उसके बाद ही चम्मच चलाना है आपको। तो ये पक रही है, golden brown, light golden brown fry हो जाएँगी तो हम इसे निकाल देंगे। ये लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई हो गई हैं तो इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखें इस तरीके से इसको प्लेट में निकाल दें। और अब हम दूसरा बैच फ्राई करेंगे जो हमने कटलेट्स दूसरी बना के रखी हैं। पहले हम सारी कटलेट्स को लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे, उसके बाद हम री फ्राई करेंगे डार्क गोल्डन ब्राउन। जो chana dal ki cutlets होती है ना, वो डार्क ब्राउन कलर की फ्राई होती हैं क्योंकि ये अंदर से कच्ची हैं तो बाहर से हमें इसे डार्क गोल्डन ब्राउन कलर ही देना है, तभी मतलब ये पूरी परफेक्ट पक जाएंगी। तो इसे पहले मीडियम फ्लेम पे लाइट गोल्डन ब्राउन पकाएं। तो ये देखें ये नीचे से सेट हो गई हैं तो मैं अब इन्हें पलट देती हूँ। ये देखें आराम से पलटें, नीचे से सेट हो गई हैं बिल्कुल परफेक्टली। तो ऐसे हम पलट देते हैं, इसको पलट दें, नीचे से सेट हो गई हैं। तो अब हम मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देते हैं। तो ये देखें इसे पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पे। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं प्लेट में। और फिर इन्हें निकालने के बाद ये मेरी तो जैसे ही बनी खा गए लोग, दो तो उसी वक्त मैं खा गई, बाकी दो मेरे फैमिली खा गई। तो अब हम इसे तेल को हाई फ्लेम पे गरम करेंगे। हाई फ्लेम पे गरम करने के बाद अब हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे सारी कटलेट्स को री फ्राई करेंगे। डार्क गोल्डन ब्राउन कलर देना है इन्हें हमें। तो ये देखें पहले मैंने लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई करके निकाला था, अब डार्क गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। जब तक ये पकती हैं दो से तीन मिनट लगेंगे डार्क गोल्डन ब्राउन होने में मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तब तक चटनी बना लेते हैं। उसके लिए हम लेंगे एक ग्राइंडर जार, उसमें डालेंगे एक चौथाई कप पुदीना पत्ता, one by four cup mint leaves, इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, क्यूमिन सीड्स वन टीस्पून और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नींबू का रस, दो छोटे चम्मच लेमन जूस। इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून दही और एक कप धनिया पत्ता, ग्रीन कोरिएंडर वन कप और आधा छोटा चम्मच नमक या हस्ब ज़ायका नमक, सॉल्ट टेस्ट और एक टेबल स्पून दही और डालेंगे ताकि ये आसानी से ब्लेंड हो जाए। पानी नहीं डालना है, बिना पानी के ब्लेंड करना है, दही अपना पानी छोड़ेगी। तो हरी चटनी तैयार है, मैंने इसे ब्लेंड कर लिया। तो ये देखें, ये भी डार्क गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए जब ऐसा कलर आ जाए तभी इसे निकाल दें। बिल्कुल परफेक्ट बनती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसे सर्व करते हैं चटनी के साथ। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएँ। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। ये कच्ची बिल्कुल नहीं रहती, एक मैं आपको खा के भी दिखा देती हूँ, अंदर से बिल्कुल पकी हुई है। Thank you for watching. Please like, share. Thank you.